हरिओम, मैं Dr. Sanjeevani Joshi, धायरी उपासना केंद्र पुणे से। हमें Bapu के कई अनुभव आते हैं, उसमें से अभी जो रिसेंट आया था वो एक अनुभव मैं बताना चाहती हूँ। सत्ताईस सितंबर से मेरे पेट में थोड़ा थोड़ा दर्द हो रहा था। एसिडिटी से होगा या क्रैम्प आता रहेगा उसकी वजह से दर्द है, इसके लिए मैं उसको ध्यान नहीं दे रही थी। दो तीन अक्टूबर से पेन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, मेरे को खड़े रहने में, बैठने में, हर चीज़ों में दिक्कत होने लगी। पाँच छः पेन किलर्स ले चुकी थी पर उससे दर्द रुक नहीं रहा था, वो पेन वैसे ही था। फिर रात को कैसे भी एक पेन किलर लेके मैं सो गई और नेक्स्ट डे सोनोग्राफी करना है डिसाइड कर लिया था। नेक्स्ट डे ड्यूटी करके शाम को सात बजे मैं फ्री हुई। बहुत ज़ोर की बारिश हो रही थी, फिर आज कुछ भी करके सोनोग्राफी करना ही है, पेट क्यों दुख रहा है वो पता लगाना ही है, ये सोच के मैं निकली। रात के साढ़े नौ बजे मेरा सोनोग्राफी का रिपोर्ट आया। जो रिपोर्ट आया उसमें मेरे पेट के अंदर जो अंडाशय रहता है उसको कैंसर था और उसी के साथ बॉडी में पूरा जो एक लेयर होता है उसको पेरिटोनियम बोलते हैं, उसको भी कैंसर है, ऐसा उसमें आया था। वो रिपोर्ट देख के वहीं के वहीं पे खड़े रह के मैं रोने लग गई। घर पहुंची, घर पे किसी को कुछ ना बोले, Bapu के सामने खड़ी हुई और Bapu को बोला इससे तू ही बाहर निकल। वो समय पे दिमाग में आया कि चाहे कुछ भी हो, डैड अपना सबसे बड़ा है और वो सोच देने वाला उस समय भी डैड ही था। वो रात गई, नेक्स्ट डे मैं डॉक्टर के पास गई, ड्यूटी वगैरह ख़त्म किया, मेडिकल फील्ड के है तो सब रिसर्च वगैरह पहले ही हो चुका था। अंडाशय का जो कैंसर है उसका ऑपरेशन होके उसका इलाज होता है, पर जो दूसरा कैंसर था उसका इलाज जो भी हो भी गया तो भी उसका रिकवरी से बाद में उसका जो जीने का समय है वो तीन या चार साल तक ही होता है, उसका बाकी कोई इलाज नहीं था। तो शाम को डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने वापस सोनोग्राफी किया। सोनोग्राफी में उनको भी वही दिखा कि कैंसर काफ़ी स्प्रेड हो चुका है और उन्होंने कहा कि तुरंत हमें ऑपरेशन करना पड़ेगा। बोला ठीक है। बोले कि एक बार सिर्फ हम सीटी स्कैन कर लेते हैं। हाँ ठीक है, अगर बोल रहे डॉक्टर तो हम कर लेते हैं। तब तक घर पे अभी भी कुछ नहीं पता था। नेक्स्ट डे हम सीटी स्कैन करने के लिए गए, सीटी स्कैन हुआ और उस समय पूरे टाइम मन में चल रहा था रामा रामा आत्मा रामा का जप चालू ही था। इतना सब हो रहा था पर डर जो था वो कुछ भी नहीं था, क्योंकि पता था जो भी है डैड इसमें से निकालने वाला है हमें। टू थर्टी को दोपहर को वो रिपोर्ट आया, रात को नाइन थर्टी का रिपोर्ट और दो दिन बाद का टू थर्टी का रिपोर्ट। उसमें दूसरे कैंसर का तो नाम ही नहीं था और जो अंडाशय का कैंसर था वो भी कैंसर नहीं था, जस्ट एक नॉर्मल ट्यूमर था वो। सिर्फ इतना ही था कि ट्यूमर काफ़ी बड़ा था, एक फुट का था और चार किलो का ट्यूमर था वो। तो उसको ऑपरेट तो करना था पर छोटा या बड़ा भी वो डिस्कशन का टॉपिक था। जब ये रिपोर्ट्स लेके मैं शाम को डॉक्टर के पास पहुंची तो डॉक्टर रिपोर्ट देख के दो मिनट ऐसे देख रहे थे रिपोर्ट को और उन्होंने कहा कि ये सिर्फ मिरेकल हो सकता है। That was his first word after the reports.
बोला मिरेकल डैड का है, वो मुझे पता है कि ये मिरेकल किसने किया है। तब मेरे जाके घर पे सब पता चला कि क्या हुआ है तीन चार दिन में। उसके बाद रात को मेरा श्योर था कि अपन छोटा सा ही लेज़र का ऑपरेशन करवा लेंगे, बड़ा ऑपरेशन तो करना नहीं है क्योंकि जॉब की छुट्टियाँ, फिर घर का सब, वो दर्द एंड ऑल मेरे को नहीं चाहिए था। तो श्योर था कि लेज़र ऑपरेशन करना है। रात को डैड को सडनली लगा कि हम दादा से बात कर लेते हैं, एक बार रिपोर्ट्स दादा को दिखा देंगे। मतलब मैं तो ट्रैवल नहीं कर पाऊँगी मुंबई तक। तो डैड बोले कि ठीक है हम ही लेके जाते हैं रिपोर्ट। तो पापा मेरे रिपोर्ट्स लेके मुंबई दादा के पास गए, उन्होंने रिपोर्ट्स दिखाए सारे। दादा ने एक डॉक्टर के पास उनको सजेस्ट किया, तो वो बोले कि लेज़र का ऑपरेशन बिल्कुल नहीं करना है, जान को धोखा है, जो भी हो बड़ा ही ऑपरेशन करना है। और तभी उसी दिन शाम को मेरा डिसाइड हुआ था कि हमें लेज़र का ही ऑपरेशन करना है। डैड घर पे आए, डैड का और मेरा काफ़ी झगड़ा चला कि ये करना है वो करना है। रात को साढ़े दस ग्यारह बजे दादा का फ़ोन आया खुद से कि बच्ची बड़ा ऑपरेशन कर, क्योंकि वो स्टिचेस रहेंगे, मार्क्स रहेंगे, वो सब बात की बात है, पहले जान तो बचनी चाहिए तो आगे की सारी चीज़ें हैं, छोटा ऑपरेशन नहीं करना है, बड़ा ही करना है। अभी दादा ने बोला है तो झगड़ा करने का सवाल ही नहीं है, दादा ने बोला है करना है करना है। सारा हुआ दो अक्टूबर से लेके अठारह अक्टूबर तक इतने फास्ट सारा डॉक्टर भी पोरस सिंह ने बताए, तुरंत उसका अपॉइंटमेंट मिल गया, उनसे फिक्स हुआ, ऑपरेशन का डेट आ गया। पहली बार <laughs> ऑपरेशन थिएटर में जा रही थी, पर डर कुछ था ही नहीं कि कुछ होने वाला है, ऑपरेशन होने वाला है, जो है वो डैड देख लेगा, वो कितना भी बड़ा चीज़ हो डैड ऐसे निकाल के फेंक देने वाला है, वो पता था मुझे। ऑपरेशन हुआ, फिर दर्द का जो डर था कि मैं चल पाऊँगी या नहीं, खड़ी रह पाऊँगी या नहीं, तीन दिन बाद मैं तुरंत चलने भी लग गई, एकदम अच्छे से घूम रही थी। चार पाँच दिन बाद एकदम फ़ाइन थी मैं। सिर्फ वो जो टेस्ट करने वाले थे कि वो कैंसर का है या नॉर्मल है, वो रिपोर्ट बाकी था। पर तीन चार दिन बाद दादा का कॉल आया कि डर मत, आगे सब अच्छा होने वाला है, सिर्फ तो अच्छे से खा पी आराम कर, फ्यूचर का कुछ टेंशन मत ले, सब अच्छा होने वाला है। तो पता था कि रिपोर्ट तो नॉर्मल आने वाले है। सात दिन बाद उसका रिपोर्ट आया, दैट वाज एकदम एब्सोल्युटली नॉर्मल, कुछ भी नहीं था उसका। आज अब ऑपरेशन को छः महीने हो गए, but everything is fine, nothing to worry, एकदम अच्छे से है सब। ये सिर्फ और सिर्फ मेरा डैड ही कर सकता है। I love you so much dad. Ambadnya Shri Ram Nath Samvit, Nath Samvit, Nath Samvit.